सल्मान खान और कॉंट्रोवर्सीस हैंड इन हैंड जाते हैं। सल्मान किसी से पंगा ना ले, ये तो हो ही नहीं सकता। और जो सल्मान से पंगा ले, उनको तो भायजान कोई भी हाल में माफ नहीं करते। तो सल्मान का one of the biggest rival है रन्बीर कपूर और अब इन दोनों के बीच होने वाली है कड़ी टककर ये दोनों होंगे आमने सामने और इन में से जीत होगी सिफ एक की हम बात कर रहे हैं बॉक्स ओफिस क्लैश की सल्मान खान की फिल्म दबंग 3 होगी रिलीस रन्बीर कपूर की फि प्लाइमलाइट बटो रही है विक्रिस ओफिस अमेजिंग स्टार कास्ट रन्बीर कपूर आलिया भाट अमिता बच्चन और आयान मुखर जी की जोड़ी इस फिल्म को जबर्दस जरूर बनाएगी तो ऐसे में कौन से फिल्म बॉक्स ओफिस रेकॉर्स तोड़ जाएगी ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा स्पेशली पुराने दुश्मनों को फिर एक बार आमने सामने आते देखना काफी इंट्रेस्टिंग है अब इन दोनों की लड़ाई के बारे में तो सब ही जानते है इनकी दुश्मनी की कहानी कई साल पुरानी है कपूर खांद खान को मांगनी पड़ी कपूर खांदान से सलमान की और से माफी और जब इन सब के बाद रंबीर की फिल्म अजब प्रेम की गजब कहानी में सलमान ने कैमियो किया था तब सब को लगा कि सलमान ने माफ कर दिया है रंबीर को लेकिन फिर एक बार रंबीर ने ले लिया पंग को माफ अब फिर इनका आमने सामने आना well this will be one amazing clash at the box office well आपको बता दे December में ही सलमान खान का एक और राइवल अरजुन कपूर की भी फिल्म रिलीज हो रही है पानी पद भी December के लिए scheduled है अरजुन कपूर सलमान की बहन अर पिता को date कर चुके है और वो अब सलमान के भाई की एक्स वाइफ मलायका को कर रहे है date तो सलमान का गुस्सा इनके लिए जायस है well audience को मिलेगा एक जबर्द स्ट्रीट December में आपका क्या कहना है इस clash के बारे में? Do let us know in the comment section below कर दो कर दो दो कर दो है झाल झाल